The sounds I'm breathing in. Hold tight.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक gaun की cutting और stitching. तो फ्रेंड्स, इसमें हम पहले gaun की ऊपर के टॉप पार्ट की cutting करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने फोर फोल्ड कपड़ा रखा है और उसके बाद जो हमने सेवन इंचेस पर शोल्डर मार्क किया है और फ्रेंड्स सेवन इंचेस पर आर्म होल की शेप ड्रॉ करेंगे। नीचे से फ्रेंड्स हम अपनी फिटिंग के अकॉर्डिंग फिटिंग लेंगे। तो इसमें फ्रेंड्स ये हमारा एट इंचेस है और फ्रेंड्स यहाँ पर जो हमने दो इंच का मार्जिन लिया है और इसको फ्रेंड्स इसमें हम आर्म होल की शेप ड्रॉ करेंगे। आर्म होल की शेप ड्रॉ करने के बाद फ्री हैंड से हम फ्रंट आर्म होल की शेप ड्रॉ करेंगे। देखिए अब हम इसकी cutting कर रहे हैं। तो पहले हम इसकी cutting करेंगे। ये हमारे बैक आर्म होल की cutting है और उसके बाद जो है हम यहाँ से इसको अलग कर लेंगे और फिर हम इस पर फ्री हैंड से अपने फ्रंट आर्म होल की शेप जो हमने ड्रॉ की थी उसको हम cutting करेंगे और साइडों से इतने हम cutting कर रहे हैं। फ्रेंड्स, आप हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। यहाँ पर फ्रेंड्स हम टेन इंचेस पर मार्क करेंगे। ये हमारे ये टक्स पॉइंट के लिए है जिस पर जो है हम यहाँ पर फ्रेंड्स पैड अटैच करेंगे। जो पैडेड ब्लाउज़ होते हैं उसी तरीके से हम अपने gaun में भी पैड को अटैच करेंगे। जिस तरीके से मार्केट में आते हैं उसी तरीके से ये हमारा gaun होगा। बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से जो है आज हम आपको gaun की cutting और stitching बताने जा रहे हैं, जो मार्केट में कम से कम आठ छः से सात हज़ार का gaun मिलता है। तो देखिए ये जो हमने फ्रेंड्स अस्तर की cutting की थी उसको हम अपने नेट फैब्रिक पर रखेंगे और रखने के बाद इसको cutting कर लेंगे। ये हमारा फ्रंट और बैक दोनों ही पार्ट हैं। फ्रेंड्स ये हमारे बॉटम पार्ट की cutting होगी, जिसमें फ्रेंड्स हमारी फुल लेंथ 52 इंचेस है। तो इसमें से हम 15 इंचेस की कोटी को निकाल कर यहाँ पर जो है हम 54 इंचेस पर मार्क कर लेंगे। हम इस gaun में जो है हम इस gaun में तीन लेयर लगाएंगे और 15 इंच पर ऊपर निकालने के बाद 53 इंचेस पर हम मार्क कर लेंगे।
हम इस gaun में।
और यहाँ पर जो है फ्रेंड्स हम पाँच पाँच इंचेस की लेयरों में डिफरेंस रखेंगे। तो पहला हमारा 53 इंच का होगा और उसके बाद जो है फ्रेंड्स हमारा 48 इंचेस की होगी सेकंड लेयर। ये हमारी सेकंड लेयर है जो हमारी 48 इंचेस की है। 48 इंचेस पर मार्क करेंगे।
और उसके बाद जो है हम यहाँ पर मार्क कर लेंगे और मार्क करने के बाद कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स ये हमारी 48 इंचेस की है, ये हमारी सेकंड लेयर हो गई। और फ्रेंड्स ये हमारी थर्ड लेयर है। थर्ड लेयर यहाँ पर हमारी जो है फ्रेंड्स 43 इंचेस की है। 15 इंच को ऊपर निकालते हुए 43 इंचेस पर मार्क करेंगे और मार्क करने के बाद जो है यहाँ पर भी हम इसका निशान लगाते हुए इसको भी कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स इतने हम इसको कट कर रहे हैं। आप हमारी वीडियो में बने रहें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो देखिए अब हमारे नेट फैब्रिक की जितना भी नेट की कटिंग होनी थी वो हो चुकी है। अब फ्रेंड्स ये हम नीचे जो है साटन का फैब्रिक लगाएंगे। इस फैब्रिक को फ्रेंड्स हम डबल फोल्ड करेंगे और डबल फोल्ड करने के बाद जो है इसको हम डायगोनल शेप में फोल्ड करके रख लेंगे। तो देखिए पहले हम यहाँ पर अपनी जितनी भी हमारी कमर है, तो हमारी कमर यहाँ पर फ्रेंड्स 14 इंचेस पर है, उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर इसकी शेप निशान लगाएंगे कमर की। और उसके बाद हम यहाँ पर जो है फ्रेंड्स इसको ज़्यादा लटकता हुआ नहीं रखेंगे अस्तर को, क्योंकि हमारी 3 लेयर आएंगी gaun में नेट की, तो उसके अकॉर्डिंग जो है हम यहाँ पर इसको 15 इंचेस की हमारी कोटी हो गई। और उसके बाद 15 इंच ऊपर निकालने के बाद हम यहाँ पर सिर्फ 45 इंचेस पर मार्क करेंगे। और देखिए हम इसको जैसे, अ, अम्ब्रेला कट की कटिंग होती है ना, उसी शेप में फ्रेंड्स हम इसको कट कर लेंगे। यहाँ पर ऊपर से कटिंग करेंगे और नीचे जो ये हमारा थोड़ा कपड़ा बचा हुआ है इसमें हम इसको इस तरीके से डब-, कपड़े को डबल फोल्ड करेंगे और इसकी कटिंग हम कर लेंगे। इस कपड़े को हम इसी के साथ अटैच कर लेंगे। तो देखिए ये हमारी कटिंग हो चुकी है और अब हम चलते हैं हम stitching की ओर। तो देखिए फ्रेंड्स सबसे पहले हम अपने टॉप पार्ट को रेडी करेंगे। तो टॉप पार्ट रेडी करने के लिए फ्रेंड्स हम नेक की कटिंग कर रहे हैं और नेक, नेक की कटिंग के लिए हमने यहाँ पर जो है 3.5 इंचेस पर मार्क किया है। और फ्रेंड्स हमने नेक की जो विड्थ ली है वो 4 इंचेस है। और देखिए अब हमने यहाँ शेप ड्रॉ करके हम इस तरीके से जो है अपने नेक की कटिंग कर लेंगे। फ्रेंड्स ये फ्यूजिंग पेपर है, इसको जो है हम कपड़े पर प्रेस करके चिपकाएंगे। और फिर फ्रेंड्स इसको हम नीचे से जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है इस एक्स्ट्रा कपड़े को फोल्ड करते हुए यहाँ पर जो है हम एक सिलाई लगाएंगे। सिलाई को लगाने के बाद ये हमारी सिलाई कंप्लीट हो चुकी है। और अब हम जो है इसको अपने नेट फैब्रिक और साटन फैब्रिक के साथ ऊपर की साइड रखेंगे। यहाँ पर भी एक नॉचेस लगाएंगे और इसके सेंटर में भी एक नॉचेस लगाएंगे। इससे जो है हमारा सेंटर में बिल्कुल अच्छे से ये नेक बनकर रेडी होगा। यहाँ पर हम पिन की हेल्प से इसको रोक लेंगे ताकि ये इधर-उधर ना जाए और हिले ना और हमारी नेक की शेप भी ना बिगड़े। तो देखिए फ्रेंड्स अब यहाँ पर जो है हमने इसमें सिलाई लगा ली है और अब हम इसी की शेप के अकॉर्डिंग जो है कपड़े को कट कर लेंगे।
तो फ्रेंड्स देखिए हमारा कपड़ा जो है कटिंग हो चुका है और अब हम यहाँ पर जो है छोटे-छोटे कट लगाएंगे जिससे हमारी शेप बहुत ही प्यारी आएगी। तो देखिए ये हमारा नेक जो है अब हमने इसे अंदर की साइड फोल्ड कर लिया है और फोल्ड करने के बाद जो है फ्रेंड्स हम यहाँ पर इस पर टॉप पर जो है एक सिलाई लगाएंगे। तो देखिए इस सिलाई से जो है हमारे नेक में बहुत ही फिनिशिंग आएगी। तो देखिए फ्रेंड्स ये हमारी हो चुकी है नेक बनकर रेडी। और अब जो है हम अपने साटन के फैब्रिक में जो है फ्रेंड्स यहाँ पर, यहाँ पर इस तरीके से जो हमने निशान लगाया था कटिंग करते वक्त, तो उसमें जो है हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे, चुन्नटे डाल लेंगे। और अब देखिए यहाँ पर इसको चुन्नटे डालने के बाद जो है फ्रेंड्स यहाँ पर हम इसमें अपने जो हमारे पैड हैं उनको अटैच करेंगे। इन पैड को जो है फ्रेंड्स हम पिन की हेल्प से रोकेंगे और रोकने के बाद जो है इस तरीके से घुमाते हुए फ्रेंड्स हम इसमें जो है सिलाई लगाएंगे। तो देखिए ये सिलाई लग चुकी है फ्रेंड्स, हम दोनों ही साइड से लगाना आपको दिखा रहे हैं। एक हम, अ, फ्रंट साइड से लगाएंगे और एक बैक साइड से। आपको जिस तरीके से सही लगे आप उस तरीके से अपने, अ, कपड़े के अंदर पैड को अटैच कर सकते हैं। तो देखिए ये हमारा जो है पैड लगकर रेडी हो चुके हैं और अब हम जो है अपना नेट फैब्रिक इसके ऊपर इस तरीके से अटैच कर लेंगे। और अब फ्रेंड्स यहाँ पर जो है हम आर्म होल की जो हमने शेप ड्रॉ की हुई थी उसी वहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे और अपना ये जो हमारा नेक है इसको हम कटिंग करेंगे। यहाँ पर भी दूसरी साइड में भी हम इसी तरीके से सिलाई लगाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स ये हमारी सिलाई लग चुकी है और अब हम अपनी नेक का जो ये अंदर वाला, उम, साटन फैब्रिक है जिस पर हमने पैड को अटैच किया है उसको इस तरीके से कट करेंगे। अंदर की साइड फोल्ड करते हुए फ्रेंड्स हम इस पर भी जो है एक सिलाई लगा लेंगे। इसको हम सिलाई के, सिलाई की हेल्प से इस तरीके से रोकेंगे ताकि फ्रेंड्स ये हमारा जो है अच्छे से कवर भी हो जाए और हमारे नेक में फिनिशिंग भी बनी रहे। फ्रेंड्स सिलाई करते वक्त एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखें, फिनिशिंग बहुत ज़रूरी होती है। फिनिशिंग आती है तो हमारी ड्रेस बहुत ही प्यारी लगती है। तो देखिए ये पैड लगकर रेडी हो चुके हैं। अब बैक साइड में जो है हम जिप अटैच करेंगे। और फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर हम पहले जिप को जो है पिन की हेल्प से इस तरीके से रखेंगे और फिर फ्रेंड्स इस जिप को खोलकर अंदर की साइड से इस तरीके से पलटेंगे और सिंगल बूट की हेल्प से जो है फ्रेंड्स हम इसको अटैच कर लेंगे। ये हमारी इस तरीके से बहुत ही आसान तरीके से जो है हम इस जिप को अटैच करेंगे। और जिप को अटैच करते हुए फ्रेंड्स हम बिल्कुल मिलाते हुए सिलाई लगाएंगे। जो हमारी जिप जो है अब इसका धागा कट करेंगे और बैक साइड को इसको इस तरीके से पलटते हुए जो है फ्रेंड्स हम इसको रेडी कर लेंगे। और अब देखिए ये हमारी जिप लगकर रेडी हो चुकी है और यहाँ पर ये इतनी अच्छे से लगी है कि दिखेगी भी नहीं। अब हम इसकी टॉप पर जो है एक सिलाई लगाएंगे।
फिनिशिंग के लिए। तो देखिए इसी तरीके से हम नीचे नीचे भी इसको जो है बहुत अच्छे से कवर करेंगे और इसको धागा कट करने के बाद जो ये देखिए बहुत ही अच्छे से लगकर रेडी हो चुकी है। अब फ्रेंड्स हमने फ्यूजिंग पेपर पर इसी शेप में आ, शेप कट कर ली थी और अब इसको जो है हम इस तरीके से कपड़े को फोल्ड करेंगे और इसमें भी जो है हम अपना नेक बनाकर रेडी करेंगे। इसी तरीके से फ्रेंड्स हम दूसरी साइड पर भी जो है एक्स्ट्रा कपड़े को फोल्ड करेंगे और इसी की शेप में जो है हम इस पर सिलाई लगाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स ये हमारी सिलाई लग चुकी है और अब हम इसे जो है अंदर इस पर भी कट लगाएंगे और इसे अंदर की साइड रखकर फोल्ड करेंगे। तो देखिए यहाँ पर भी इसके टॉप पर भी हम एक सिलाई लगाएंगे। ये टॉप पर सिलाई जो आई है ये भी हमारी फिनिशिंग के लिए आई है। देखिए फ्रेंड्स दूसरी साइड भी हम इसी तरीके से करेंगे। हम इसकी सिलाई लगाएं। आप हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। हम आपके लिए नई नई वीडियो लेकर आते रहेंगे और आपको भी अगर कोई ड्रेस बनवानी है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। हम आपकी आ, आपके अकॉर्डिंग जो आप कहेंगे उस हिसाब से हम आपके लिए न्यू न्यू ड्रेसेस लेकर आते रहेंगे। फ्रेंड्स ये हमारे gaun का Part 1 है। Part 2 में हम इसको जो है नीचे से रेडी करेंगे और बहुत ही प्यारा सा gaun बनाकर जो है हम यहाँ पर आपके लिए लेकर आएंगे। फ्रेंड्स अब हम इसमें जो है स्लीव्स बनाएंगे। तो स्लीव्स के लिए देखिए फ्रेंड्स यही हमारी जो हमने डिज़ाइनिंग वाली नेट यूज़ की थी। यहाँ पर फ्रेंड्स जो है हम 16 इंचज़ की स्लीव्स बनाएंगे और ये यहाँ पर फ्रेंड्स हम इसमें कप स्लीव्स बनाएंगे। तो फ्रेंड्स ऊपर यहाँ पर जो है चुन डालेंगे। 16 इंचेस पर हमने यहाँ पर कट कर लिया है। तो देखिए ये हमारी, और अब पीछे से हम इसमें जो है आर्म होल की शेप ड्रॉ करेंगे। एक तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो है हम 1 इंच का मार्जिन लेते हुए थोड़ी सी स्लीव्स की शेप ड्रॉ करेंगे और इसको जो है हम यहाँ पर कट कर लेंगे। तो देखिए ये हमारी स्लीव्स की शेप ड्रॉ हो चुकी है और ये हमारी दो स्लीव्स बनकर रेडी हो चुकी हैं और ये पर जो है हमने कफ बनाकर रेडी कर लिया है। इस पर हमने फ्यूजिंग पेपर को पेस्ट कर लिया है। तो देखिए इस तरीके से जो है हम यहाँ पर निशान लगाएंगे, एक्स्ट्रा कपड़े को कट करेंगे। एक्स्ट्रा कपड़ा कट करने के बाद जो है फ्रेंड्स इसमें हम टर्न कर लेंगे इसको और निकालने के बाद फ्रेंड्स हम इसकी नोकें जो हैं अच्छ-, अच्छी तरीके से निकालेंगे और उसके बाद जो है फ्रेंड्स हम इसमें एक टॉप पर सिलाई लगाएंगे। इससे भी जो है हमारे कफ में बहुत ही प्यारे सी फिनिशिंग आएगी।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी सिलाई जो है लगकर रेडी हो चुकी है। और अब देखिए ये हमारी स्लीव्स पे है। स्लीव्स पर जो है फ्रेंड्स हम फुल चाल से लूज़ लूज़ हाथों से, हल्के हल्के हाथों से फ्रेंड्स हम यहाँ पर लूज़ लूज़ सी सिलाई लगाएंगे और धागा खींच के फ्रेंड्स हम इसमें जो है गैदर्स डालेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स हम इसमें जो है हमें इसमें कफ अटैच करने हैं, तो इसलिए जो है हम यहाँ पर एक धागा खींचेंगे। अगर आपको ये नहीं आती हैं तो हम अब से पहले भी अपनी वीडियो में पहले बता बता चुके हैं गैदर किस तरीके से डालते हैं। आप चैनल पर विज़िट करके इस तरह की वीडियो जो हमने डाली हुई है गैदर्स डालना बताया गया है, आप उसे देख सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो है हमने इस तरीके से गैदर्स डाल ली हैं और ये हमारी गैदर्स बनकर रेडी हो चुकी हैं। और अब देखिए फ्रेंड्स ये हमारा जो कफ है इसमें जो हमने मार्जिन रखा था इसे अंदर की साइड फोल्ड करते हुए इसे इस तरीके से इसके अंदर फिक्स करेंगे और फ्रेंड्स इस पर जो है हम सिलाई लगाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स एक्स्ट्रा कपड़े को अंदर की साइड फोल्ड करते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। इसी तरीके से जो है हम अपने कफ को बनाकर रेडी करेंगे। एक्स्ट्रा कपड़े को अंदर फोल्ड करेंगे और कपड़ा अंदर रखकर सिलाई लगाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स ये हमारी स्लीव्स बनकर रेडी हो चुकी है। अब हम जो है बैक साइड फ्रेंड्स सॉरी अब हम इसमें फ्रेंड्स हम अपनी कोटी में जो है इसको ऐड करके दिखाएंगे। जो हमारे gaun का टॉप पार्ट था उसमें जो है हम इसको इस तरीके से अटैच करेंगे। जो एक्स्ट्रा कपड़ा लिया था हमने उसमें जो है हम फ्रेंड्स चुन्नटें डालेंगे। हम चार चुन्नट अपोजिट साइड और चार चुन्नट दूसरी साइड डालेंगे। तो देखिए ये हमारी स्लीव्स जो है बनकर रेडी हो चुकी है। फ्रेंड्स हमने स्लीव्स में अस्तर लगाया था, हमें ये अच्छा नहीं लगा था, इसलिए हमने अपने जो हमारे क्लाइंट थे जिन्होंने यह बनवाया था उन्होंने इसमें अस्तर लगाने के लिए बोला था स्लीव्स में। अब फ्रेंड्स देखिए ये हमारा हम सेकंड पार्ट सेकंड वीडियो में लेकर आएंगे, देखना ना।